ओम नवेशिवाय प्रदोस प्रत की कथा बुद्ध्य प्रदोस की ये कथा है एक पुरुस का नया-Nया विवा हुआ था वह गवने के बार दूसरी बार पत्नी को लिवाने अपने ससुरान पोचा और अपनी साह से कहा कि बुद्धवार के दिन पत्नी को लेकर अपने नगर जाएगा उस पुरुस के सास ससूर साले सालियों ने उसको बहुत समझाया कि बुद्धवार को पत्नी को विदा खराकर ले जाना सुभ नहीं होता लेकिन मलपुरुस अपने जिद से टस्ट से मस नहीं हुआ विवसो कर सास ससूर ने अपने जमाही और पुत्री को भारी मन से विदा किया पत्नी वैल गाड़ी में चले जा रहे थे एक नगर के बाहर निकलते ही पत्नी को प्यास लगी पती लोटा लेकर पत्नी के लिए पानी लेने गया पानी लेकर जब वो लोटा तो उसके क्रोध और आश्चर की सीमा ना रही क्योंकि उसकी पत्नी किसी अन्य पुरुस के लाए लोटे में से पानी पीकर हस हसकर बात कर रही थे क्रोध में क्रोधित होकर वह उस आदमी से जगड़ा करने लगा मगर यह देखकर उससे आश्चर की सीमा ना रही कि उस पुरुष की सकल हू बहू उसी से मिलती थी हम सकल आदमियों के जगड़ा करते हुए जब काफी देर हो गई तो वहां आने जाने वालों की भीड़ी कठा हो गई सिपाही भी आ गया सिपाही ने इस तरी से पूछा कि इन दोनों में से कौन सा आदमी तेरा पती है तो वह वीचारे अस्वंजस में पढ़ गई क्योंकि दोनों की सकल एक दूसरे से मिलती दूती थी बीच राह में अपनी पती को इस तरह से लुटा देखकर उस पुरुष की आँख भर आई और वह भगवान भोले से प्रातना करने लगा हे भगवान आप मेरी और मेरी पतने की रच्छा करो मुझसे बहुत बड़ी भूल हो गई जो मैं बुद्धवार को अपनी पती ने को विदा करा के ले आया भविश में ऐसा अपराज कभी नहीं करूंगा उसकी यह प्रातना जैसे ही पूरी हुए गुशा पुरुष अंतर ध्यान हो गया वै पुरुष सकुसर पतनी के साथ अपने घर पहुँद गया उस दिन के बाद पती पतनी नियम पूरवक बुद्ध प्रदोस का ब्रत करने लगे जो या कहानी पढ़ता या सुनता है उसके समस्त मनों कामनाए भगवान भोले पूंड करते हैं अगर आपको यह मेरी वीडियो अच्छे लगती है तो उसको लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब